Hi guys, today we will start exercise 3B. Now तो जो exercise 3B है आपकी, ये पूरी Trigonometry आइडेंटिटी पर बेस्ड है, जो कि हम क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं। ठीक है, एक बार फिर से हम देख लेते हैं यहाँ पर आइडेंटिटीज़ को। नाउ तो आप जानते हैं कि हम Trigonometry में राइट-angled triangle पर वर्क करते हैं। यहाँ पर मैंने तीन राइट-angled triangles बना रखे हैं। ठीक है, देन ये हाइपोटेनस साइड है, ये परपेंडिकुलर साइड और ये बेस साइड। देन अगर हम इसमें पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। देन इसमें भी सेम टू सेम हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, और यहाँ पर भी हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। देन अगर इन तीनों में हम एक बार हाइपोटेनस से एक बार बेस और एक बार परपेंडिकुलर से डिवाइड कर दें तो हमारी तीन आइडेंटिटीज बन जाएगी। जैसे यहाँ पर अगर हमने एच स्क्वायर से डिवाइड किया तो यहाँ पर भी हम एच स्क्वायर से डिवाइड करेंगे और यहाँ पर भी एच स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। ठीक है, यहाँ पर अगर हमने बी स्क्वायर से डिवाइड किया है तो यहाँ पर भी बी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे और यहाँ पर भी बी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। ठीक है, देन यहाँ पर हम डिवाइड कर देते हैं पी स्क्वायर से, तो हो जाएगा परपेंडिकुलर स्क्वायर, यहाँ भी परपेंडिकुलर का स्क्वायर और यहाँ पर भी परपेंडिकुलर का स्क्वायर। ठीक है, देन इससे मैथ्स का कोई रूल ब्रेक नहीं होगा। यहाँ पर अगर हम चाहेंगे तो एलसीएम लेंगे, यहाँ पर एच स्क्वायर हो जाएगा सिंगल और ये वापस कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, देन एच स्क्वायर से एच स्क्वायर हमने कैंसिल किया तो यहाँ पे क्या हो गया वन। देन इसको हम ऐसा लिख सकते हैं बी अपॉन एच का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पर हो गया पी अपॉन एच का स्क्वायर। देन यहाँ पर एच अपॉन बी का स्क्वायर इक्वल टू यहाँ पर बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल हो गया तो क्या बचा वन प्लस यहाँ पर पी अपॉन बी का स्क्वायर, देन यहाँ पर एच अपॉन पी का स्क्वायर इक्वल टू ये हो गया बेस अपॉन परपेंडिकुलर इसका स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर से पी स्क्वायर कैंसिल हो गया तो क्या हो गया वन। ठीक है, नाउ अब इसकी आइडेंटिटी कैसे बनाएंगे हम, हमने क्लास टेंथ में एक रूल और पढ़ा था, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले और साथ में सोना चांदी तोले। तो इसको हमने बोला था साइन थीटा, इसको बोला था कॉस थीटा और इसको बोला था टेन थीटा। देन इसी टाइप से जिसका आप रेसिप्रोकल करते हैं तो ये हो जाता है कॉसेक, सेक और कॉट। ठीक है, देन यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ पर वन का वन ऐसा का ऐसा। देन बी अपॉन एच क्या दिख रहा है आपको यहाँ पर, बी अपॉन एच कॉस का है तो हम लिख देंगे cos square theta plus P upon H का है साइन, तो क्या साइन स्क्वायर थीटा। तो एक आइडेंटिटी हमारी ये बन गई। देन यहाँ पर क्या दिया एच अपॉन बी, तो एच अपॉन बी कहाँ आ रहा है, कॉस में आ रहा है, इसका रेसिप्रोकल एच नीचे आ रहा है और बी ऊपर आ रहा है, तो कॉस का रेसिप्रोकल क्या यहाँ पर हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा।
equal to one plus P upon B. तो पी अपॉन बी क्या दिख रहा है आपको यहाँ पर, टेन, तो क्या हो जाएगा ये टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। देन इसी टाइप से एच अपॉन पी, तो एच अपॉन पी साइन का रेसिप्रोकल है, क्या हो जाएगा cosec square theta equal to B upon P, कहाँ दिख रहा है ये टेन का रेसिप्रोकल है, तो क्या हो जाएगा cot square theta plus one. Now तो तीन आइडेंटिटी आपकी यहाँ पर बन चुकी है। तो आपको मेन यही याद करना है ताकि हम यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें, ठीक है। ये आइडेंटिटी हम क्लास टेंथ में भी देख चुके हैं, ठीक है। ना अगर आपको यहाँ पर तीन आइडेंटिटी याद नहीं होती है तो आप सिर्फ ये एक आइडेंटिटीज को याद रखकर बाकी की आइडेंटिटीज बना सकते हैं, ठीक है। किस टाइप से, अगर आपको ये वाली आइडेंटिटी याद है sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, ठीक है। अगर आपको ये याद है तो आप बाकी दो आसानी से बना सकते हैं। कुछ नहीं करना आपको, इसको एक बार साइन स्क्वायर से डिवाइड करना है और एक बार कॉस स्क्वायर से डिवाइड करना है, ठीक है। अगर मैंने इसको साइन स्क्वायर से डिवाइड किया तो क्या हो जाएगा ये साइन स्क्वायर थीटा और यहाँ पर भी साइन स्क्वायर थीटा, देन ये क्या बन जाएगा, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पर one plus cos square theta और साइन, तो कॉस अपॉन साइन किसको बोलते हैं हम, कॉट को, तो हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा, और वन अपॉन साइन किसको बोलते हैं, कॉसेक को, तो हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो आप देखेंगे कि ये वाली आइडेंटिटी अभी हमने यहाँ पर बनाई थी, ठीक है। तो हम इसे हम इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो अगर आपको ये एक याद है sine square theta plus cos square theta equal to one, तो आप बाकी की दो बना सकते हैं, ठीक है। देन अभी हमने इसे साइन स्क्वायर थीटा से डिवाइड किया था, अब हम इसे कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड करेंगे। तो sine square theta plus cos square theta equal to one है। देन अगर हमने इसे डिवाइड कर दिया कॉस स्क्वायर थीटा से, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, देन यहाँ पर भी cos square theta. Then sine upon cos क्या होता है टेन, तो हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा प्लस ये कैंसिल होके क्या हो जाएगा यहाँ पर वन इक्वल टू यहाँ पर one upon cos square theta को क्या बोल सकते हैं हम, सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। और यही आइडेंटिटी अभी हमने ऊपर बनाई थी, ठीक है। ये रही sec square theta equal to one plus tan square theta, बस जैसे उसका उल्टा लिख दिया, सेक स्क्वायर थीटा का हमने इधर लिख दिया है, किसके इक्वल होता है one plus tan square theta. तो मेनली आपको यहाँ पर तीन आइडेंटिटी को याद करना है ताकि हम क्वेश्चंस कर सकें, ठीक है। फर्स्ट आइडेंटिटी क्या है आपकी, sine square theta plus cos square theta equal to one. Second क्या है, sec square theta equal to one plus tan square theta, और थर्ड है cosec square theta equal to one plus cot square theta, ठीक है। Then इन तीन आइडेंटिटीज़ को हम आगे पीछे कर कर और आइडेंटिटी बना सकते हैं, ठीक है। तो हम इसको इस टाइप से भी लिख सकते हैं कि sine square theta equal to cos को इस साइड भेज दिया तो क्या हो जाएगा one minus cos square theta. Then इस बार हमने कॉस को इस साइड भेजा है, अब हम साइन को उधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा ये cos square theta equal to one minus sine square theta. तो इसी एक आइडेंटिटी को हम दो तरीके से और लिख सकते हैं, ठीक है। देन सेम टू सेम यहाँ पर भी कर सकते हैं हम, यहाँ पर सेक स्क्वायर थीटा है, देन टेन स्क्वायर थीटा को अगर इधर ले आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, tan square theta equal to क्या हो जाएगा वन, ठीक है। देन एक बार हम वन को इस साइड ला सकते हैं तो क्या हो जाएगा ये sec square theta minus one equal to tan square theta, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसको दो तरीके से हमने लिख दिया। देन यहाँ पर भी सेम टू सेम हम कर सकते हैं, cosec square theta then cot square theta को इस साइड लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा इक्वल टू वन। देन एक बार वन को इस साइड लेके आते हैं तो क्या हो जाएगा ये cosec square theta minus one equal to cot square theta. Now तो हम यहाँ पर तीनों आइडेंटिटी का यूज़ इनको आगे पीछे कर कर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मेनली आपको ये तीन ही याद रखना है और इनका तरीका मैंने आपको बता दिया। अगर आपको याद नहीं हो तो आप सिर्फ एक को याद रखें और दो आप उसे बना सकते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस करते करते आपको ऐसे भी याद हो जाएगी। देन हम स्टार्ट करते हैं Exercise3B। नाउ क्या दिया question, prove the following identities. हमें प्रूव करना है आइडेंटिटीज़ को। नाउ फर्स्ट लेते हैं हम यहाँ पर। नाउ तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के तीन तरीके होते हैं। फर्स्ट टाइप को ये होता है कि हम क्या करें कि लेफ्ट हैंड साइड को लें और इसे सॉल्व करते करते राइट हैंड साइड के इक्वल ला के छोड़ दे, तो एक तरीका तो ये हो जाता है। देन दूसरा तरीका क्या होता है कि हम लेफ्ट हैंड साइड को अलग से सॉल्व कर लें और जो राइट हैंड साइड है इसे भी अलग से सॉल्व कर लें और दोनों को आपस में इक्वल प्रूफ कर दें। और तीसरा तरीका क्या होता है कि जब हम इस टाइप से प्रूव नहीं कर पाते तो कोई आइडेंटिटी का यूज़ कर ले डायरेक्ट, जैसे sine square theta plus cos square theta equal to one एक आइडेंटिटी है। देन इस सवाल को हम कुछ मॉडिफाई करके प्लस माइनस करके इसको क्वेश्चन के जैसा बना दे इस टाइप से, तो वो भी एक तरीका होता है इसको प्रूव करने का। तो तीसरा वाला तरीका तो हम बहुत कम यूज़ करते हैं। मेनली हम क्या यूज़ करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलते हैं और इक्वल में राइट हैंड साइड के इक्वल लेकर आ जाते हैं, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन करना। क्या दिया है, sine theta plus cosec theta इसका स्क्वायर, ठीक है। किसके इक्वल लाना हमें यहाँ पर, sine square theta plus cosec square theta plus two, इसके इक्वल लेकर आना है, ठीक है ना। तो हम लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलेंगे। नो, जब भी हमें इस टाइप के क्वेश्चन में कुछ समझ में नहीं पड़े कि हमें किस टाइप से प्रूव करना है, तो पूरे क्वेश्चन को साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे ताकि ये सिंपल हो जाता है उससे और फिर प्रूफ करना सरल होता है, ठीक है। देन अभी यहाँ पर हमें दिख रहा है साइन दिया है, यहाँ पर कॉसेक दिया है और इसके राइट हैंड साइड में भी साइन और कॉसेक दिया है, तो यहाँ पर हम इसे साइन और कॉस में कन्वर्ट नहीं कर रहे, ठीक है ना। यहाँ पर डायरेक्ट फार्मूला लग रहा है तो मैं लेफ्ट हैंड साइड लेकर चल रहा हूँ। क्या दिया हुआ है, sine theta plus cosec theta का whole square, sine theta plus cosec theta का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो फार्मूला क्या होता था, ए प्लस बी का square equal to A square plus B square plus two A B. Now इसी का यूज़ करेंगे हम, ए की जगह पे साइन थीटा और बी की जगह पे कॉस कॉसेक थीटा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा sine square theta plus cosec square theta plus two into sine theta into cosec theta, ठीक है। देन हमें प्रूफ क्या करना है, sine square theta plus cosec square theta, तो ये तो हम यहाँ पर ला चुके हैं। देन यहाँ पर क्या दिख रहा है, सिर्फ टू दिख रहा है, तो इसका मतलब साइन थीटा और यहाँ पर इंटू में कॉसेक थीटा है तो ये कैंसिल हो जाएंगे एक दूसरे से, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, sine square theta plus cosec square theta plus two into sine theta को हमने ऐसा कैसा रहने दिया और कॉसेक थीटा को लिख सकते हैं हम वन अपॉन साइन थीटा, ठीक है, क्योंकि कॉसेक थीटा साइन थीटा का रेसिप्रोकल होता है, साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा ना। तो हमें जो प्रूफ करना था वो यहाँ पर आ चुका है। क्या हो गया, sine square theta plus cosec square theta plus two, और ये हो गया हमारी राइट हैंड साइड, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। देन हम देखते हैं इसका सेकेंड क्वेश्चन। नाउ क्या दे रखा है हमें, कॉस थीटा की पावर फोर और साइन थीटा की power four equal to one minus two sine square theta. Now तो हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड लिख लेते हैं, पहले क्वेश्चन नोट कर लेता हूँ मैं। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, cos four theta minus sine theta की पावर फोर है equal to one minus two sine square theta, ठीक है। देन लेफ्ट हैंड साइड लेकर चल रहे हैं यहाँ पर, कॉस की पावर फोर माइनस साइन की पावर फोर थीटा, ठीक है ना। तो इसको हम इस टाइप से लिख सकते हैं, किसी की पावर फोर होती है तो हम इसको स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो इसे हम ऐसा लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा और उसका भी स्क्वायर माइनस यहाँ पर हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा और उसका भी स्क्वायर। आप जानते हैं पावर की पावर होती है तो मल्टीप्लाई हो जाती है, अगर हम ब्रैकेट हटाएंगे तो पावर वापस फोर हो जाएगी। तो हमने इसको इस टाइप से लिख लिया ताकि हम यहाँ पर फार्मूला यूज़ कर सकें। कौन सा फार्मूला यूज़ हो जाएगा यहाँ पर, A square minus B square, वो होता है A plus B into A minus B, ठीक है ना। तो इसको हम ए प्लस बी और ए माइनस बी में लिख लेते हैं, ये हो गया ए और ये हो गया पूरा बी, ठीक है ना। तो हो जाएगा cos square theta plus sine square theta, ये हो गया ए प्लस बी और इसी टाइप से ए माइनस बी, तो हो जाएगा cos square theta minus sine square theta, ठीक है ना। तो अभी हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी कि sine square theta plus cos square theta ये वन के इक्वल होता है, ठीक है। Sine square theta plus cos square theta equal to होता है वन, ठीक है। तो इसका यूज़ करके हम इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, वन, ठीक है। तो ये हो गया वन इंटू, अब हमें प्रूफ क्या करना है यहाँ पर, यहाँ दिख रहा है one minus two sine square theta, यहाँ पर कॉस नहीं है, तो जो हमें कॉस दिख रहा है यहाँ पर इसे हमें साइन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो अगर हम यहाँ कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालें तो क्या हो जाएगी वन, देन साइन को इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा one minus sine square theta. तो जहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा है उसकी जगह पे हम क्या पुट कर देते हैं one minus sine square theta. तो यहाँ पर हम पुट कर देते हैं one minus sine square theta और एक साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पर पहले से है माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा ये वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन तो ऐसा कैसे रहेगा, देन ये हो जाएगा ब्रैकेट में वन, ये भी माइनस का साइन स्क्वायर और ये भी माइनस का साइन स्क्वायर है, तो minus two sine square theta, और हमें यही प्रूफ करना था, ठीक है नाउ ये हमारी राइट हैंड साइड हो गई। देन थर्ड क्वेश्चन देखते हैं हम इसका। नाउ क्या दिया है, sine cube theta plus cos cube theta equal to sine theta plus cos theta and bracket में one minus sine theta into cos theta. Now तो यहाँ पर भी आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे हम, A cube plus B cube, ठीक है नाउ तो लिख लेता हूँ मैं क्वेश्चन को पहले, sine cube theta plus cos cube theta equal to sine theta plus cos theta, then bracket में one minus sine theta into cos theta. Now तो फार्मूला यूज़ करते हैं यहाँ पर A cube plus B cube का, A cube plus B cube किसके इक्वल होता है ये, A plus B A square minus A B plus B square, ठीक है। ये फार्मूला हम पिछली क्लास में भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। देन पुट करते हैं इसमें वैल्यू, तो ए की जगह पे हम क्या पुट करेंगे साइन थीटा और बी की जगह पे कॉस थीटा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा sine theta plus cos theta, ठीक है। तो ये तो ऐसा का ऐसा बन गया जैसा राइट हैंड साइड में हमें चाहिए था। देन अब यहाँ पर भी पुट करेंगे ए स्क्वायर मतलब sine square theta minus sine theta into cos theta plus B का स्क्वायर मतलब कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। देन ये तो ऐसा का ऐसा रहेगा sine theta plus cos theta, ठीक है। देन यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा है और यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा है और यहाँ पर प्लस है, ठीक है। दोनों प्लस के हैं तो दोनों को पास में लिख लेते हैं। ये क्या हो जाएगा sine square theta plus cos square theta, ताकि यहाँ पर आइडेंटिटी हमारी बन जाए, ठीक है। Minus sine theta into cos theta, इसको हमने पीछे लिख दिया, ठीक है। ये माइनस में था तो माइनस में ही लिखा है। देन यहाँ पे आइडेंटिटी बन गई हमारी sine square theta plus cos square theta one के इक्वल होता है, तो क्या हो जाएगा ये sine theta plus cos theta, then यहाँ पर हो जाएगा one minus sine theta into cos theta. और हमको क्या प्रूफ करना था, यही प्रूफ करना था, ठीक है ना। तो हमने लेफ्ट हैंड साइड लेकर चले थे और राइट हैंड साइड हमें यहाँ पर मिल चुकी है, ठीक है। ये हो जाएगी right hand side, hence prove. Now next देखते हैं इसका। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। नाउ क्या दिया है, साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा। नाउ पहले मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख लेता हूँ, sine six theta plus cos की power six theta equal to one minus three sine square theta और कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। देन लेफ्ट हैंड साइड लेकर चल रहे हैं हम यहाँ पर, तो इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं हम। एक तो हम इसको इस टाइप से भी लिख सकते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा और उसकी पावर थ्री, ताकि हम फार्मूला यूज़ हो सके A cube plus B cube, या फिर हम इसे इस टाइप से भी लिख सकते हैं कि साइन क्यू का स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे फार्मूला कौन सा बनेगा फिर A square plus B square वाला, तो दोनों फार्मूला हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्यू वाला फार्मूला यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसको मैंने इस टाइप से लिख दिया साइन स्क्वायर थीटा उसकी पावर थ्री। आप चाहो तो उस टाइप से लिख कर भी इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। प्लस इसको हमने लिख दिया कॉस स्क्वायर थीटा उसकी पावर थ्री, ठीक है। नाउ फार्मूला यूज़ करते हैं यहाँ पर A cube plus B cube का, जो हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया था। A cube plus B cube किसके इक्वल होता है ये, A plus B A square minus A B plus B square, ठीक है। तो ए की जगह पे हम पूरा रखेंगे साइन स्क्वायर थीटा और बी की जगह पे क्या रखेंगे कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। नाउ पुट करते हैं इसमें वैल्यू, तो ए प्लस बी तो क्या हो जाएगा ये sine square theta plus cos square theta देन ए का स्क्वायर है तो ए की जगह पे हम already sine square theta put कर रहे हैं तो उसका भी स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, तो साइन स्क्वायर थीटा और उसका भी यहाँ पर square minus sine square theta into cos square theta plus B का स्क्वायर तो हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और उसका भी स्क्वायर, ठीक है। देन आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे आइडेंटिटी बन गई हमारी sine square theta plus cos square theta किसके इक्वल होता है वन के, तो हमने पुट कर दिया डायरेक्ट वन। देन यहाँ पर हो गया है साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर है, ठीक है। देन इसको हमने ऐसा ही रहने दिया ताकि फिर से हम आइडेंटिटी यहाँ पर यूज़ कर सके, साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, देन इस कॉस को हमने आगे लिख लिया प्लस कॉस स्क्वायर थीटा का भी होल स्क्वायर, देन इसको हमने पीछे लिख दिया sine square theta into cos square theta, ठीक है। देन क्या प्रूफ करना है हमें यहाँ पर one minus three sine square theta into cos square theta. तो पहले हमें यहाँ पर ये वन बनाना पड़ेगा, इसका मतलब आइडेंटिटी बनेगी हमारी यहाँ पर, लेकिन हमारी आइडेंटिटी यहाँ पर नहीं बन पा रही है क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा का भी स्क्वायर है। तो हम यहाँ पर आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं, कौन सी, ए प्लस बी का स्क्वायर, ये हमने पढ़ रखी है। वो क्या होता था, A square plus B square plus two A B. लेकिन हमारी कंडीशन यहाँ पर इस टाइप से नहीं बन रही है, हमारी जो कंडीशन बन रही है वो बन रही है A square plus B square, ये वाली। तो इसमें हमें आइडेंटिटी के स्टेप्स यूज़ करना पड़ेगी, A square plus B square, और इस टू ए बी को हमने इधर कर दिया, किसके इक्वल हो जाएगा ये, ए प्लस बी का square minus two A B, ये वाली आइडेंटिटी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा A square plus B square, ठीक है। सिर्फ इतने इतने में हम आइडेंटिटी यूज़ कर रहे हैं नो, तो वन का मल्टीप्लाई होगा तो, तो कोई मतलब ही नहीं है। देन यहाँ पर हम आइडेंटिटी यूज़ कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा sine square theta plus cos square theta का whole square, sine square theta plus cos square theta का होल स्क्वायर, ठीक है। अब हमने A square plus B square को इस टाइप से लिख दिया, ए स्क्वायर था और बी स्क्वायर था, ठीक है। माइनस टू इंटू ए की जगह पे क्या पुट करेंगे साइन स्क्वायर थीटा, और बी की जगह पे क्या पुट करेंगे कॉस स्क्वायर थीटा। देन यहाँ पर आगे क्या दिया minus sine square theta into cos square theta, ठीक है, minus sine square theta into cos square theta. Then solve करते हैं हम इसे, तो यहाँ पर तो आइडेंटिटी हमारी बन चुकी है, sine square theta plus cos square theta किसके इक्वल होता है वन के, तो हो जाएगा वन का स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा two sine square theta cos square theta Two sine square theta into cos square theta. Then minus में यहाँ पर सेम टू सेम है, जैसे यहाँ पर टू लिखा है यहाँ पर कुछ नहीं, इसका मतलब ये वन है, one sine square theta into cos square theta. तो यहाँ पर टू और यहाँ पर वन और दोनों यहाँ पर सेम है, साइन स्क्वायर थीटा और इंटू कॉस स्क्वायर थीटा, यहाँ पर भी यही है, दोनों जुड़ जाएंगे तो टू और एक कितना हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो इसे हम किस टाइप से लिख सकते हैं, one minus three sine square theta into cos square theta, और हमें यही प्रूफ करना था, ठीक है। राइट हैंड साइड में हमें यही दे रखा है one minus three sine square theta into cos square theta, ठीक है। नाउ तो ये हो गया इक्वल राइट हैंड साइड के। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम इसका। नाउ पहले क्वेश्चन लिख लेता हूँ मैं, क्या दिया हुआ है, sec square theta into cosec square theta equal to tan square theta plus cot square theta plus two. Now तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं हम। नाउ तो हम जानते हैं अभी थोड़ी देर पहले हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी, क्या दिया था, सेक स्क्वायर थीटा को हमने कन्वर्ट किया था तो किसके इक्वल हो रहा था, one plus tan square theta के। तो सेक को हम टेन में कन्वर्ट कर सकते हैं और कॉसेक को कॉट में, ठीक है। किस टाइप से थी हमारे आइडेंटिटी कि sec square theta equal to one plus tan square theta, ये थी। और एक और क्या थी, cosec square theta equal to one plus cot square theta. Now तो हम यहाँ पर डायरेक्ट आइडेंटिटी पुट करके इसे कन्वर्ट कर सकते हैं टेन और कॉट में। तो सेक की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, one plus tan square theta, तो हो जाएगा one plus tan square theta. और कॉसेक स्क्वायर को क्या पुट कर सकते हैं, one plus cot square theta, हो जाएगा one plus cot square theta, ठीक है। ये हो गया हमारी लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चल रहे हैं हम, ठीक है। देन ये लेकर आना है tan square theta plus cot square theta plus two. No तो हम मल्टीप्लाई करते हैं, वन का मल्टीप्लाई वन के साथ और वन का मल्टीप्लाई कॉट स्क्वायर के साथ, ठीक है। तो हो जाएगा वन प्लस वन का मल्टीप्लाई कॉट स्क्वायर थीटा के साथ होगा तो क्या हो जाएगा, cot square theta plus tan square theta का मल्टीप्लाई वन के साथ होगा तो हो जाएगा tan square theta plus tan square theta का मल्टीप्लाई कॉट स्क्वायर थीटा के साथ हो जाएगा, हो जाएगा tan square theta into cot square theta, ठीक है। और हमको पता है कि टेन और कॉट एक दोनों के रेसिप्रोकल है, तो हम या तो इसको भी वन अपॉन कॉट लिख सकते हैं या फिर हम इसे वन अपॉन टेन लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा one plus cot square theta plus tan square theta plus Tan square theta into cot को हमने क्या लिख दिया, one upon tan square theta, क्योंकि टेन का रेसिप्रोकल है। Then tan square theta से टेन स्क्वायर थीटा कैंसिल, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर वन, ठीक है, तो हो जाएगा one plus cot square theta plus tan square theta plus one, ठीक है। तो वन और वन कितना हो जाएगा यहाँ पर टू, ठीक है, तो ये हो जाएगा two plus cot square theta plus tan square theta, और यही हमें प्रूफ करना था, ठीक है। ये हो गई हमारी राइट हैंड साइड। क्या दिया था, two plus tan square theta plus cot square theta, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी हमने यह प्रूफ कर दिया, ठीक है। यहाँ पर टू मैंने आगे लिख दिया, इसको हम पीछे लिख सकते हैं, ठीक है, जैसा यहाँ पर दे रखा है, टू को पीछे लिखा हुआ है, ठीक है, टेन को आगे लिखा है उन्होंने, कुछ नहीं किया, तो इससे हम आगे लिख सकते हैं। ये हो जाएगा tan square theta plus cot square theta plus two, ठीक है। ये हो गई हमारी राइट हैंड साइड। और आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम इसका। नाउ क्या दिया है, cot theta into sec theta का whole square minus cos theta into cosec theta का स्क्वायर इक्वल टू वन, ठीक है। नाउ तो मैं नोट कर लेता हूँ इसे एक बार, cot theta into sec theta का square minus cos theta into cosec theta का whole square equal to one. ना तो हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं। ना तो यहाँ पर हमें चार रेशियो दे रखे हैं, कॉट, सेक, कॉस और कॉसेक। ना तो हमें कुछ भी समझ नहीं पड़ रहा कि यहाँ पर लाना हमें वन है, तो जब भी हमें कुछ भी समझ नहीं पड़ता है तो हम क्या करते हैं, पूरे क्वेश्चन को साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे, पूरा क्वेश्चन को साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे। तो कॉट को हम क्या लिख सकते हैं, cos upon sine, cos theta upon में साइन थीटा इंटू सेक को क्या लिख सकते हैं हम, वन अपॉन कॉस थीटा इस पूरे का स्क्वायर, ठीक है, बीच में कुछ नहीं मल्टीप्लाई, माइनस यहाँ पर कॉस थीटा ऑलरेडी है इंटू कॉसेक थीटा को हम लिख सकते हैं वन अपॉन साइन थीटा इस पूरे का स्क्वायर, ठीक है। देन अब कुछ कैंसिल हो रहा है, या कॉस थीटा से कॉस थीटा कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर क्या बचा वन अपॉन साइन थीटा, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन साइन थीटा उस पूरे का होल स्क्वायर माइनस यहाँ पर cos theta upon sine theta बचा है, ठीक है, तो हो जाएगा कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा इस पूरे का स्क्वायर, ठीक है। देन वन अपॉन साइन को हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन साइन होता है कॉसेक, तो हो जाएगा cosec square theta minus cos upon sine को लिख सकते हैं हम कॉट, हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा। देन एक आइडेंटिटी पढ़ी थी हमने कॉसेक और कॉट की, क्या होती है, cosec square theta equal to होता था one plus cot square theta. ये वाली आइडेंटिटी हमने अभी पढ़ी थी। देन अगर कॉट स्क्वायर थीटा को हम इस साइड ले आएंगे तो वन इधर अकेला रह जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये cosec square theta minus cot square theta equal to one, ठीक है। देन इस इस पूरे की जगह पे हम वन लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस पूरे की वैल्यू क्या हो जाएगी डायरेक्ट वन, और यही हमें यहाँ पर प्रूफ करना था, ठीक है। तो हमें राइट हैंड साइड आ चुकी है। नाउ नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पर नाउ क्वेश्चन नोट कर लेता हूँ एक बार मैं। क्या दिया हुआ है, sine A plus cos A, ठीक है। देन ब्रैकेट में दिया है cot A plus tan A equal to proof क्या करना है, sec A plus cosec A, ठीक है, sec A plus cosec A. ना तो यहाँ पर भी question sine cos tan cot सारे कुछ दे रखे हैं, तो पहले क्वेश्चन को क्या करेंगे, साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है, ताकि हम इसे आसानी से प्रूफ कर सकें। ना तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चल रहा हूँ मैं यहाँ पर। लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया हुआ है, sine A plus cos A, तो इसको मैंने ऐसा कैसा लिख दिया, sine A plus cos A. Then इसे कन्वर्ट करता हूँ कॉस और साइन में, तो कॉट को हम लिख सकते हैं कॉस अपॉन साइन, तो हो जाएगा कॉस ए अपॉन में साइन ए प्लस टेन को लिख सकते हैं हम साइन अपॉन कॉस, तो हो जाएगा साइन ए अपॉन में कॉस ए, ठीक है। नौ तो ये तो ऐसा का ऐसा रहेगा sine A plus cos A, ठीक है। तो मैंने लिख दिया इसको sine A plus cos A, ठीक है। देन यहाँ पर एलसीएम होगा तो क्या हो जाएगा, साइन ए और कॉस ए दोनों का multiply, sine A into cos A, ये एलसीएम हुआ। देन यहाँ पर साइन ए पहले से है तो साइन ए का ऊपर मल्टीप्लाई नहीं होगा, सिर्फ कॉस ए का मल्टीप्लाई होगा ऊपर, तो क्या हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर ए प्लस यहाँ पर कॉस ए पहले से है तो कॉस ए का मल्टीप्लाई नहीं होगा, बचा क्या साइन ए इसका ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, ठीक है। नाउ तो यहाँ पर same to same sine A plus cos A, then यहाँ पर हमारी आइडेंटिटी बन गई है sine square A plus cos square A किसके इक्वल होता है वन के, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर वन अपॉन में sine A into cos A, ठीक है। देन वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये ऐसा कैसा रहेगा sine A plus cos A. ना तो एक बार हम साइन ए के अपॉन में पूरा लिख सकते हैं और एक बार कॉस ए के अपॉन में भी इस पूरे को लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा साइन ए अपॉन में पूरा हो जाएगा sine A into cos A plus यहाँ पर एक बार कॉस ए और इसका अपॉन में भी हम पूरा लिख सकते हैं sine A into cos A, ठीक है। देन जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर देते हैं हम उसे। यहाँ पर कैंसिल हो गया साइन ए से साइन ए कैंसिल, और यहाँ पर कॉस ए से कॉस ए कैंसिल हो गया, ठीक है। क्या बचा हमारे पास यहाँ पर वन अपॉन कॉस ए, और यहाँ पे क्या बचेगा वन अपॉन साइन ए, ठीक है ना। तो वन अपॉन कॉस किसे बोलते हैं हम, सेक को, तो ये हो जाएगा sec A plus one upon sine बोलते हैं कॉसेक को, तो हो जाएगा कॉसेक ए, और हमें यही प्रूफ करना था सेक ए प्लस कॉसेक ए, ठीक है। देन यही दिया है यहाँ पर sec A plus cosec A ना, तो राइट हैंड साइड हमारे यहाँ पर आ चुका है, ये हो गया हमारा right hand side, hence prove, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन से हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Okay, thank you.